हेलो फ्रेंट्स कैसे हैं आप सब मैं एक बार फिर आपके सामने और आज हम उपनी उसी क्लास के आगे का डिस्कुशन शुरू करेंगे जैसे कि आप जानते हैं कि लास्ट लास के अंदर हमने कुछ फांडेशन के बेसिक के बारें बाते की थी मैंने आपको कोर्स कंटेंट भी दिखाया था कि क्या क्या चीज़े से फांडेशन एक कोर्स में आती हैं तो ये वीडियो उसी के आगे कॉंटिनेशन में चलेगी जिसके आगे हमने जो बेसिक लिए अगर आपने हमारी ये पहली वीडियो आप आप देख रहे हैं तो आपको एक और काम करना होगा कि हम इस वीडियो के description में पहली वीडियो का link दलवा देंगे ताकि आप उसको भी पहले देख पाएं आपका एक regularity के साथ और continuation में देखना बहुत जरूरी है क्योंकि पहले हमने वो वीडियो record की है तो वो आपका पूरा एक pattern prepare करेगी उसके बाद ही आप इस वीडियो continue कीजेगा मैं एक बार आपको अपनी slides के according दिखा दूँ कि मैंने last class में या last video में क्या क्या चीज़े आपको बताने ही कोशिश की थी basically हम आपके सामने जो ये लेकर आ रहे हैं एक तरह से demo lectures हैं जो आपके CA foundation course के लिए available किये जा रहे हैं हमारा CA foundation course जल्द ही start होने वाला है इसके information आपको हमारे इन वीडियो के description box में build जाएंगी detail महां से मिल दे सकते हैं आप और आप हमारे courses को join कर सकते हैं तो पहले एक बार देखें कि हमने last class में क्या किया था तो आगे मेरे साथ एक बार हमें आपको दिखाता हूँ कि हमने last class में क्या किया था मैंने आपको accounting के process के साथ start कराया था उस accounting के process के साथ मैंने आपको बताया कि सबसे पहले क्या करना होता है transactions को identify करना होता identify करेंगे financial transaction event को, मैंने आपको यह बात और बताए थी कि financial transaction, transaction का मतलब होता है जिससे financial resources में change आता है और event का मतलब जो है जिससे financial resources में change नहीं आता है लेकिन यह वो ही हो सकती है जो आप major कर सकते है in terms of money, अगर कोई transaction या event money terms में major नहीं हो सकता, तो वो हमारी books में record नहीं हो सकता, दूसरा उसके बाद next point जो हमारे पास था, वो था recording recording का, recording करेंगे हम कहाँ पर journal में journal में एक और बात बोलते है, journal का एक और नाम था, original book of entry original book of entry में आप journal entry की help से आप books में record करेंगे journal entry को books में record करने के लिए आपको चाहिए rules of debit and credit उसके बारे में भी मैंने बात की थी, बट मैं पहले का process पूरा कर लूँ, उसके बाद ही उसके बारे में बात करूँगा, fourth हमारे पास point था, classify करना, journal entry को लेजर बे जब post करते हैं, एक ledger account में post करते हैं तो उसे बोलते है, classify करना, उसके बाद हमारे पार आता है next step, summarizing, summarizing का मतलब होता है कि आप एक trial balance बनाएंगे और trial balance के help से आप अपने पास बनाएंगे financial statement, financial statement में दो चीज़े आती है, income statement और position statement, income statement से आपको परचलता है कि आपके business के profit and loss क्या है और position statement से आपको परचलता है कि आपके business की financial position कैसी है जब ये चीज़े आपको परचल जाती है तो आप क्या करते हैं, उनका analysis शुरू करते है, जो हमारा six process है six step है, analysis and interpretation का, और उसके बाद जब हम analyze कर लेते हैं कि क्या चीज़े रही जो मैं आपको इने example गज़ा है x-ray वाला example गया था, x-ray वाला example मैं आपको बताया था जैसे doctor देख लेता है कि इस x-ray में क्या कमिया है इस तरह से हम अपनी financial statement को देख कर बता देते हैं, कि इसमें क्या क्या कमिया है क्या फायदे है, क्या profit है, क्या loss है वगरा वगरा उसके लावा हम फिर अपने पास next point ले जाते हैं क्या उसको करते हैं communicate किसको communicate करते हैं users को communicate करते हैं users हमारे दो तरह के हो सकते हैं internal user और external user internal में आते हैं हमारे owners management और employees and workers उसके लावा हमारे पास है external users के अंदर हमारे banks and financial institutions creators, government resources, researchers consumers, public investors and potential investors इसके बाद मैंने आपके साथ कुछ example लेकर बातों को शुरू किया कि goods purchase के entry क्या होती है, furniture purchase के entry क्या होती है, outstanding expenses क्या होते हैं तो मैंने एक और चीज़ अच्छी बताई थी आपको कि goods purchase करना हमारे लिए expense है, asset है, जैसे कि अगर आप याद हो तो मैंने कहा था, goods जी हम purchase करते हैं तो वो हमारे लिए expense की तरह होता है और goods purchase करने के बाद जो goods unsold रह गए, जिनको आप नहीं बेच पाए, वो goods आपके लिए stock की form ले लेते हैं, जिसको आप asset की तरह बोलते हो, और इसकी दो entry pass कर सकते हो, दो तरह से entry pass कर सकते हो, closing stock account debit to trading account और closing stock account debit to purchases account, इस तरह से हमने काम किया था, उसके बाद मैंने आप से कहा कि चलो, आगे बढ़ने से पहले मैं आपको basic सिखाता हूँ, rules of debit and credit सिखाता हूँ और rules of debit and credit सिखाने के लिए मैंने आपको सिखाए दो तरह के बाते पहली बात traditional classification है दूसरी हमारी modern classification है traditional classification की बात करूँ तो वो पुराना तरीका था मैं आपको नाम आज बोल देता हूँ, मैंने उससे नाम भी नहीं बोले थे real, personal, nominal accounts आपने वैसे पढ़ाए, कोई दिख करती है लेकिन मैं आपको पढ़ाँगा modern classification के और modern classification बहुत ही easy, बहुत ही simple सिरफ पाँच चीज़े, कौन-कौन सी पाँच चीज़े asset, expense, liability, income, capital और यह पाँच ही क्यों है, क्योंकि मैंने आपसे कहा था कि ultimate output है financial statement की form में उसके अंदर पाँच चीज़े तो आती है asset, liability, capital आता है इन में हम increase करें, तो same order में increase होगा अगर हम decrease करेंगे, तो reverse order हो जाएगा और यह debit का credit हो जाएगा, credit का debit हो जाएगा फिर मैंने आपके साथ इनकी entries को लेके discussion किया था कि furniture purchase के entry क्या होती है और उसके बाद furniture purchase में दो aspect सोचने है dual aspect समझना बहुत जरूरी है जब आप dual aspect समझ जाएगे, तो उसके according आपको चाहिए होगा कि आपका increase, decrease किस तरह से हो रहा है जब हम furniture purchase करते हैं, तो furniture increase होता है और cash decrease होता है तो furniture increase, cash decrease के basis पर आपको चाहिए कि उसका debit credit को ढूले furniture increase में asset increase होगी, तो asset को debit करेंगे cash decrease होगा, तो आप अपने पास cash को credit करेंगे तो entry बने थी, furniture account debit to cash account जो मैंने goods purchase की बात की तो goods purchase के अंदर आपके पास आया कि goods purchase करना आपके लिए क्या है, expense है और जब goods purchase करना expense है तो expense का balance क्या होता है, expense का balance होता है debit, और जब increase होगा तो expense को debit कर दिया, फिर से हमने तो purchases account debit, दूसरी तरफ आपने वाद से cash कया, तो cash credit किया जाएगा, तो आपके लिए cash credit side में आने के वाज़े से entry बन जाती है purchases account debit to cash account एक entry मैंने और discuss की थी आपके साथ outstanding expenses की expenses due but not paid, expense को debit किया था और liability को credit किया था expenses बढ़ रहे हैं, इसलिए debit liability कम हो रही है, liability भी बढ़ रही है इसलिए वो भी credit, तो entry बनी थी expense account debit to outstanding expenses तो ये तीन point मैंने आपके आपके आप डिसक्रिस के थे, उसके आप मैंने आपको पूरा पूरा course content दिखाया था, ICI कितना course content cover कर रहा है, अपने exam के अंदर, 100 marks के paper के अंदर किस तरह से आता है, और आज मैं आप आगे आपके साथ चलना चाहूँगा, और आगे चलते वक्त मैं आपके आप फिर से कुछ basics के regarding की बाते करूँगा, मैंने आपसे कहा था कि अगर आपने एक आप basic अच्छे समझ लिया तो आपको आगे के लिए कोई दिक्कत नहीं आएगी, chapter start करना कोई मुश्किल बात नहीं है आप उस चीज़ को लेकर tension छोड़ दीजे कि आपका chapter कब start होगा, कैसे चलेगा लेकिन आपका basic strong हो जाएगा तो फिर दिक्कत की बात ही नहीं है मैं फिर से बोलता हूँ, अगर आपने मेरी पहली वीडियो नहीं देखी है, तो पहले उसको जरूर देखिए और फिर इस वीडियो के आगे continue कीचेगा So, मैं अपने पास एक बार third point जो हमने last class में discuss किया था, last video में discuss किया था, उसी को दुबारा से एक बार आपके साथ लेना चाहूँगा, एक example के साथ, और फिर अपने examples को आगे जोड़ता चाहूँगा या even मैं एक काम करता हूँ, आपके लिए और बेटर तरीके से ले के आता हूँ मैं बिल्कु स्टार्टिंग से discuss करता हूँ बिल्कु स्टार्टिंग से मतलब, बिल्कु स्टार्टिंग का मतलब है कि हम अपने पास basic journal entries से शरूर करेंगे चेप्टर स्टार्ट करना मुश्किल बात नहीं है लेकिन चेप्टर स्टार्ट करते वक्त अगर आपको जोना इंट्री नहीं आई तो फिर फिर चेप्टर स्टार्ट करने का फायदा नहीं है तो पहले क्यों ना मैं आपका बिल्कुल बेसिक बना दू और तब आगे बात कर तो मैं start करता हूँ उस entry के साथ जो कभी आपने पहली बार पढ़ी थी अगर आपको याद हो तो आपकी सबसे जिंदगी की सबसे पहली entry 11th class की पहली entry थी business started with cash याद है आप सबको मैंने आप से क्या बोला था मैं बिल्कुल एक एक basic point लेके चलूंगा कि आपने चाहे commerce से किया चाहे science से किया चाहे art से किया आपको मेरी बाते समझ में आएंगी और मैंने एक बात उस time पर ये भी बोली थी कि अगर आपको ये भी नहीं पता कि asset liability expense क्या होते हैं तो उसके regarding भी मेरे YouTube चैनल के ओपर वो 5 वीडियोज हैं आप उन 500 वीडियोज को जरूर देखिए ताकि आपको वो भी समझ में आएं सो business started with cash rupees 1 lakh rupees अब आपको फिर से बताने हैं dual aspect मैं एक बार आपके लिए easy करने के लिए आपको वो balance फिर से आप दिला दूँ पास चीजे होती है asset expense liability income capital इनका जो balance है वो है debit debit credit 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 अगर increase होगा तो debit debit credit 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 और अगर decrease होगा तो credit credit debit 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 यह मैंने short में लिख दी है ताकि आपको असानी समझ में आए अब बड़ा business started with cash मैं एक बहुत simple बार बताऊं हमें अपनी accounting entry जो भी करनी है वो हमेशा business के पॉइंटर बीसे करनी है और business के पॉइंटर बीसे जब जो भी accounting entry करेंगे वो accounting entry dual aspect के basis पे चलने चाहिए business started with cash business के बड़ेगा हुआ पैसा बढ़ गया capital बढ़ गया तो जब cash आया तो asset बढ़ा asset बढ़ेगा तो क्या करेंगे debit और जब capital बढ़ेगा तो इसको credit करेंगे तो entry actually में क्या बनती है entry बनती है cash account debit to capital account cash account debit to capital account तो entry का basic इस तरह से बनाया जाएगा मैं इसी में दूसरा point आइड करता हूँ basically B point आइड करता हूँ ये एक तरह से हमारा first का A point हो गया B point क्या है मैंने business start किया cash एक लाक रुपे machinery पचास हिजार रुपे stock 40,000 रुपे और bank में पैसा पढ़ा है 10,000 रुपे अब मैंने चार चीजों के साथ business start किया है जब मैंने चार चीजों साथ business start किया है तो मुझे इन चारों की recording करनी होगी और ध्यान रखना cash, machinery, stock, bank, business start करते वएक तो चारों के चारों asset है और asset बढ़ रहा है business के point रुपे इसे तो entry अब क्या हो जाएगी cash account debit machinery account debit stock account debit bank account debit ये कितना कितना ये हो गया एक लाक रुपे ये हो गया 50,000 रुपीज ये हो गया 40,000 रुपीज और ये हो गया आपका 10,000 रुपीज और 2 यहा लिखा जाएगा do capital account ये कितने से 2,000,000 रुपे से तो ultimately entry में आना capital ही है लेकिन capital किस-किस चीजों की वज़े से बना हुआ है वो भी आपको पता होना चाहिए अच्छा एक चीज और अच्छी बोलना जाएं तो उन entry को बोल देते हैं compound entry compound का मतलब को चीजों को मिला कर बनाना combine करना compound करना तो यहाँ पर simple entry या फिर compound entry इस तरह से इन entries की derivation या बनाई जा रही है तो मैं आप मैंने क्या बोला मैं अब आपके साथ पूरा point to point लेके चलूंगा आपने पहले क्या पर रखा था वो सब भोल जाएगा अब सिरफ आपके साथ एक एक entry का basic strong बनता जाएगा मैं यहां से पता है आपको पता भी नहीं चल रहा है लेकिन मैं आपना एक chapter Rectification of Errors याद है आपको Rectification of Errors Journal entries करते दर्म कोई गलतियां होती थी तो जो जो आज की स्टार्ट हो रही है न उस class के अंदर हम actually आपको बेसिक बोलके पढ़ा रहा हूं लेकिन मैंने तो अपना काम शुरू कर लिया है मैंने आपना काम last class में शुरू कर दे था मैंने अपने basically आपको basic देने के बहाने आपने अपना पूरा chapter करा लेना है क्योंकि Rectification of Errors सिर्फ Journal Entries Based Chapter है, अगर वो आपको आता है, तो उसके लिए आपको Journal का समझना बहुत जरूरी है, तो समझगे बात को आप मेरा, तो मेरा chapter मेरा स्टार्ट हो चुका है, तो बस अब आपको ये ध्यान देना होगा, कि किस तरह से हम करने वाले हैं, मैं आपको उन तक कुछ भी strong नहीं है, तो इसलिए basic pattern is, कि आप basics पे ध्यान देजिए, basic क्या है आपका, ये मेरा first point हो गया, जो business started की बात करता है, मैं बात करता हूँ, अगले point को लेकर, second point, चलिए, second point की बात है, second point में एक word लिखा है, purchases, अब purchases word को न मैं दो पार्ट में डिवाइड होगा, तो दो पार्ट में की डिवाइड किया, मैंने दो पार्ट में डिवाइड किया, क्योंकि हम बात करेंगे goods की और हम बात करेंगे assets की, यहां पर आएंगे इनके modes जब हम बात करते है, purchases, तो purchases दो तरह से हो सकती है, cash में और credit में, इससे आपका basic बनता जाएगा, ध्यान रखेगा, इससे आपका basic बनता जाएगा, basic बनाओगे, तो journal entry समझ में आएगी, so purchases word goods, purchase in cash, अगर आप ध्यान से देखें, तो यहां पर जो आने वाला है, वो goods purchase in cash के बारे में आने वाला है, और goods purchase in cash को लेकर फिर से आपने बताना है, मुझे dual aspect, मुझे आपसे journal entry जानने में कोई interest नहीं है, मुझे आपका basic का dual aspect जानने में interest है, goods purchase in cash का मतलब क्या, जब आपने goods खरीदे, तो goods आए और cash गया, goods खरीदना आपके लिए क्या, expense या asset, goods खरीदन account, debit to cash गया, cash क्या होता है, asset, asset का balance, debit, increase pay, debit, decrease pay, credit to cash account, और यही, यही goods अगर मैंने credit पे खरीदे होते, यही goods अगर मैंने credit खरीदे होते, तो यहाँ पर क्या होता, purchases account debit, purchases account debit मतलब, आपने goods खरीदे, लेकिन आपने goods cash में खरीदे, तो dual aspect क्या, goods को खरीदना, expense भड़ा, payment की या नहीं की, अगर payment कर दी तो cash credit, लेकिन अगर payment नहीं की, तो आपके लिए बन जाएगी एक liability, और liability का balance क्या होता है, liability का balance होता है, credit, और liability का balance होता है, credit, तो increase पर आ purchase account debit to creditors, बात समझ पा रहे हैं आप, तो purchase account debit to creditors के बाद, ये मेरा goods वाला column complete जाता है, लेकिन जब हम asset पे पहुँशते हैं, तो एक चीज़ को आपको ध्यान देना होगा, कि जब आप asset खरीदेंगे, तो उससे अखर्चा नहीं हुआ, उससे basically आपका एक asset create हुआ, although asset खरीद capital expenditure और deferred revenue expenditure, although मैं इसकी detail में अभी नहीं जाओंगा, जैसे हम chapter को आगे बढ़ाएंगे, हम आगे जाके पहुँचाएंगे इसके बारे में, कि आपका revenue expenditure क्या है, capital expenditure क्या है, वगरा वगरा, बट फिलाल ये, कि जब हम कोई asset खरीदते हैं, तो उससे asset increase होता है, cash में खरीदें asset account debit to cash account, लेकिन अगर ये ही asset मैंने credit बे खरीदा, तो asset increase तो हुआ, लेकिन पैसा गया क्या, नहीं, पैसा भी नहीं गया, और अगर पैसा नहीं गया है, तो in that case, आपको यहाँ पर लिखना होगा, vendor, asset account debit to vendor, vendor, vendor का मतलब क्या, सर creator क्यों नहीं लिखा, पिटा creator लिखते हैं, जिब आप गुच खरीदते हैं, और अगर आप कोई asset खरीद रहे हैं, credit पे, तो ultimate जो हम accounting करते हैं, वहाँ पर तो person का नाम आता है, या organization का नाम आता है, for example, आप Samsung से खरीद रहे हो, Sony से खरीद रहे हो, किसी और XYZ कमनी से खरीद रहे हो, तो उसका नाम लिखा जाएगा, लेकिन अगर नाम mention नहीं है, तो आप vendor word mention कर सकते हो, vendor का मतलब और कुछ नहीं है, seller ही होता है, आप एक word और use कर सकते हो, creditor for asset, आप ये भी लिखकर काम सुला सकते हो, मुझे इस से कोई दिक्कत नहीं है, लोग जा आप जब भी कोई asset खरीदते हो, तो उस asset को खरीदते वक्त, या उस asset को खरीदने के बाद उसके installation तक, basically जब तक asset available for use ना हो जाए, हर खर्चा asset की cost का part बनता है, पतलब मैं फिर से बोलना चाहूंगा, हर वो खर्चा जो asset के खरीदते वक्त, या asset को install करने के लिए incurred किया जाएगा, मतलब asset के available for use तक लाने के लिए खर्चा किया जाएगा, वो सारा का सारा asset की cost का part होगा, जैसे कि आप asset खरीद कर, tempo के basis पर, tempo के help से अपने office तक लेकर आए, वो tempo किराया भी asset की cost का part है, फिर आपने एक AC खरीदा, AC खरीदने के बाद आपने उसे office में लाक उसका part होगा, तो जो भी खर्चा, asset खरीदते वक्त होना चाहिए, या उसके installation के वक्त होना चाहिए, खरीदने के बाद को repair करा रहे हो, वो काम का नहीं है, हाँ अगर वो repair major repair है, जिससे asset की earning capacity बढ़ जाएगी, तो asset में add हो जाएगा, लेकिन अभी मैं asset की बात की बात नही जाएगा, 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 जाए नपकिज तफ झाल थैन फ तो को आप he आ जा आप कि मैंनना अए लिफ तन ली ए खन ली बाज को आपिक Andrew asset, कोई भी खर्चा asset के खरीदने वक्त या उसके installation पे incurred होगा, तो वो आपको asset की cost में add करना होगा एक बड़ी simple सी बात ध्यान रखना मैं नई asset खरीद के उसे repair नहीं कराता लेकिन अगर मैं old asset खरीद रहा हूं और उसको उसी वक्त पे repair करा हूं तो वो repair का खर्चा भी asset की cost में add होगा मतलब मैं simple सा मतलब है कहने का आपने कोई पुरानी कार खरीदी और उस कार का dinting, painting उसको बलकुल नया बनाने की कोशिश की खर्चा क्या उसे पैसे लगाए, accessories लगाए चूबी क्या, वो सारा का सारा उस कार की cost में add होचाएगा पर point क्या है, कि खरीदते वक्त खर्चा हो रहा है जो खरीदते वक्त खर्चा होगा, वो उसी asset की cost में add किया चाएगा हाई गैस, आपको मेरा point समझ में आगे होगा, तो इस point के regarding ही हम आगे बढ़ते हैं, और मैं आपसे आगे discuss करता हूँ, third point के regarding, हमने बात कर लिए अब तक purchase third topic मेरा आता है sale का, और यहाँ पर भी मैं sale को दो पार्ट में divide करना चाहूँगा, जैसे मैंने purchase को किया इसमें भी क्या आएंगे बटा, modes आएंगे यहाँ पर फिर से हम बात करेंगे goods के बारे में और यहाँ पर हम बात करेंगे assets के बारे में modes के अंदर फिर से बटा, आपके फिर से वो ही दो mode रहने वाले, cash के या फिर credit का, अब बेड़ा simple सा point है, ध्यान से आप मेरा तरीका समझ चुके होगे अब तक, मैं basic पर कितना ध्यान दे रहा हूँ आपके लिए और वो ही, मैं चाहता हूँ कि आप भी उतना ही ध्यान दे ताकि आपका और मेरा basic match करें, जब मैं आपको कल को कुछ भी पढ़ाऊ, foundation में पढ़ाऊ, enter में पढ़ाऊ, तो वो हर एक चीज आप तक इतनी clarity के साथ पहुंचे, कि सर, हमें तो यह पाले से बात पता थी, क्योंकि अगर मैं कोई entry समझाऊंगा, तो आपको समझ में तब ही आएगी, जब हम दुन cash आएगा, yes, goods जाएंगे, yes, तो goods जाना क्या आपके लिए asset है, नहीं, goods का जाना आपके लिए एक income की तरह है, और income का balance क्या होता है, income का balance होता है, credit, तो इसका मतलब, पैसे के आने के वेरे से asset बढ़ेगा, और goods भीशने के वेरे से आपकी income बढ़ेगी, asset बढ़ेगा तो debit क तो credit करेंगे, तो entry क्या बनेगी, बोलो, entry क्या बनेगी, entry बनेगी cash account debit to sales account, cash account debit to sales account, sales हमारे लिए income है, जैसे हम खर्चे के लिए goods purchase के लिए purchase word यूज़ करते हैं, ऐसे हम goods sold के लिए sales word यूज़ करते हैं, अच्छा अगर सर यही goods हमने credit ने बेचे होते तो, तो बेटा आप बताओ, पैसा मिल गया होगा, नहीं, पैसा future में आएगा, और पैसा future में आएगा, तो इसका मतलब आपके लिए क्या create करेगा, आपके लिए debtor create करेगा, अगर आप किसी person को goods create में sold कर रहे हो, और आपको उस person से पैसा लेना है, तो person आपके लिए बन जाता है debtor, और debtor भी क है, और asset बढ़ रहे है, तो क्या करेंगे फिर से, debit, तो entry के बनी, debtors debit to sales, cash to sales, debtors to sales, बिल्कुल सिंपल है, entry बिल्कुल reverse हो जाती है, वहाँ था purchase to creditor, यहाँ के debtor to sales, यानि कि बिल्कुल reverse impact पर चल रहे है, आपको सिरफ debit credit तो समझना है, debit credit समझ आगया, तो को tension ही नहीं है, अगर आपने asset बेचा in cash, तो क्या entry होगी, asset बेचा in cash, पैसा आएगा, जाएगा, पैसा आएगा, और asset जाएगा, आएगा, asset जाएगा, तो इसका मतलब एक asset बढ़ रहा है, एक asset कम हो रहा है, जो बढ़ रहा है, उसे क्या करेंगे, debit, cash account debit to, और अगर बेचा, तो asset जाएग तो आप, vendi word use करेंगे, debtor word use नहीं कर सकते है, फिस debtor क्या होता है, goods or services के लिए होता है, जिसे creator goods or services के लिए था, इस तरह से, यहाँ पर debtor भी goods or services के लिए है, यहाँ vendor का उल्टा क्या है, vendi, buyer, vendi to asset account, simple सा point है, हाँ, अब इस point को लेकर ना, एक बहुत ही logical और basic point है, generally हम इस point को इतना, ध्यान नहीं देते हैं इस point के उपर, लेकिन मैं आपको बताना चाहूंगा, जब आप asset को बेशते हो, तो आपको asset को बेशने में profit भी हो सकता है, अब asset को हमारे लिए goods थोड़ी है, जो trading profit loss में जाएगा, वहाँ से GP और MP निकालने में help करेगा, नहीं, यह asset तो वो है, जो हम use करते थे, लेकिन किसी वज़र से हम इसको बेच रहे हैं, अब asset को बेचने में होने वाला profitable loss, recurring nature का हुआ या non-recring nature का, क्योंकि अगर वो recurring nature का हुआ, फिर तो वो आपका regular काम होता है, और regular काम आपके लिए बनता है revenue profit, लेकिन अगर वो non-recring nature का है, तो फिर वो बन गया आपके लिए क्या, capital nature, और capital nature के profitable loss, profitable loss account में शोनी होते, वो capital reserve में चाते हैं, तो इसका मतलब मुझे आपको एक चीज और सिखानी है, कि asset को बेचने में होने वाला profitable loss आपके लिए किस nature का है, मैं आपको एक example दे के समझाऊंगा इस चीज के लिए, बहुत ध्यान से सुनिएगा, मान लीजिए आपके पास एक asset है, जिसकी cost है 100 रुपे, 100 रुपे जब आप आपके लिए एक non reckoning nature का expense होता है, capital nature का expense होता है, capital expense बोलते हैं, इसके ओपर आप लगाते हैं depreciation, for example 10 रुपीज लगा, बचा कितना 90, ये 10 जो लगा, ये आपका होता है revenue expense, क्योंकि हर साल लगेगा, तो revenue nature है, revenue expense, फिर आपने depreciation फिर से लगाया, 10, value बची 80, फिर आपने depreciation लगाया, value बची 10 लगाने के बाद 70, ये आपकी WDV है, return down value, बची हुई value, अच्छा अब आगई से आप बेशने निकलेंगे, तो क्या लगता है, 100 रुपे की चीज जो की आप लेकर आए थे, आज वो 70 रुपे की है, वो कितने की बिख जाएगी, 70 की चीज सर अगर बिक ये 85 में, सर इस मुझे कितना का profit हो रहा है, 15 रुपे का profit हो रहा है, तो ये profit 15 रुपे, revenue nature है, capital nature, अगर मैं बोलू कि मेरे goods होते, फिर मैं बेच रहा हूं, फिर तो सर revenue profit है, बार-बार बेचते हैं, लेकिन अगर मैं asset बेच रहा हूं, तो asset तो मैं बार-बार नहीं बेचता तो सर, asset की बेचनला profit भी, capital profit होगा, ये चीज़ आपको decide करनी पड़ेगी, अब मैं आपको बड़ा simple सा example देता हूं, मुझे बहुत ध्यान से बताना, कि ये 10, ये 10 और ये 10, ये 30 रुपे आपका revenue expense है, जिसकी वैसे asset की value कम हुई है, तो जब आप asset को बेचते होना, तो up to 30 जो depreciation आपने लगा रखा है, वो 15 रुपे आपके लिए हमेशा revenue profit है, क्या है वो आपके लिए, वो आपके लिए revenue profit है, सर समझ नहीं आया, अब ध्यांस देखना, अगर 70 की चीज़ आप 110 में बेचो, तो कितने का profit हुआ, सर 40 का, इस 40 में 30 रुपे कैसा होगा, 30 रुपे होगा सर, revenue profit, येस, अब आप समझ गए, और 10 रुपे कैसा होगा, capital profit, इसका मतलब जब आप asset को बेचते हो, तो उसमें, जो depreciation लगा है, उस value तक का, जो भी आप कमाएंगे, वो सब revenue profit होगा, और उसके उपर अगर आप कुछ कमा जाएंगे, तो वो capital profit होगा, मैं ऐसा कह सकता हूँ, कि जो ये capital profit है, ये ऐसे भी निकल सकता है, कैसे निकल सकता है, अगर आप sale price में से cost minus करते हैं, sale price कितना था, 110, cost क्या थी, 100, तो 10 रुपेया capital profit है, आई बास समझ में आपको, तो capital profit 10 रुपेया आपका निकल सकता है, अगर आपका sale price आपकी cost से भी जाता है, तो इसी इसका ध्यान रखेगा, कि revenue profit और capital profit निकालने के लिए आपको एक simple सा formula लगाना है, अगर आप अपना revenue profit निकाल रहे हैं, तो sale price minus करेंगे WDV से, ये आपका revenue profit होगा, लेकिन अगर वो sale price, cost price से भी उपर निकल रहा है, तो जो excess है वो आपका capital profit बन सकता है, तो आपको comparison करना पड़ेगा, ये एक छोटा सा basic point है, आगर आकर बहुत काम आएगा जब आप inter में पहुँचेंगे, लेकिन मैंने आपको एक basic देने की कोशिश की है, कि capital profit और revenue profit में किस तरह से calculation होती है ये सब basic बाते हैं, जानना जरूरी है क्योंकि आप charted accountant बनने जा रहे हैं, तो आपका हर एक एक point strong होना चाहिए, अब हम आगे बढ़ते हैं अपने पास, हमने third point तक complete कर लिया है, मैं आपके पास fourth point पे लेके जा रहा हूँ आपको, fourth point है मेरा, expenses का, मैं आपके साथ बिल्कु basic लेके चल रहा हूँ, please focus रखेगा इन चीजों के लेकर, expenses में, अब मैं तीन पार्ट में लेके जाऊँगा, expense due and paid, expense due but not paid, expenses paid in advance, और जो due but not paid है न, उसी को एक और नाम भी देते हैं, क्या नाम देते हैं बड़ा, outstanding expenses, और जो paid in advance है, उसको क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं, prepaid expenses, सारे words आपने पढ़ रखे हैं, सुन रखे हैं, बस मुझे जनरेटरी सिखानी हैं, और बेटर तरीके से बतानी हैं, बेटर जब expenses due and paid होता है, यानि कि खर्चा हुआ और आपने pay कर दिया, तो इसके dual aspect क्या हैं, आपका expense क्या कर रहा है, increase, और increase करेगा तो क्या करेंगे, debit, आपने pay कर दिया तो cash, asset है, और asset क्या हो रहा है, decrease, तो क्या करेंगे, credit, तो entry बन जाती है, expense account, debit to cash, account, expense account, debit to cash account, simple सी entry है, लेकिन जब यही entry due but not paid में जाती है, तो थोड़ी सी दिक्कत आने चुरू होती है, although entry मैं आपको last class में सिखा चुका था, मैं अभी भी लिखूँगा, आपको अभी समझा जाएगी, लेकिन मेरा थोड़ा तरीका अलग है, मैं चाहूँगा कि मैं आपको इसको और बेटर तरीके से बताओ, मैं आपको इसके लिए नेक example दिखाऊँगा, उस example को आप समझेंगे, तो और बेटर तरीके समझ पाएंगे, देखेंगे अधान से, बिटा ये है 1st April 2019, और ये है 31st March 2020, और मैंने 1st April के दिन अपने पास एक छोटू को काम पर रखा, जिसकी सालरी 10,000 पर मन्त है, और मैंने इसको बुलाओ बेटा, आप अपनी सालरी ना हमेशा मुझसे अपरेल बहीने काम करने के बाग, अगली साफ तारिक को आप मुझसे आके लेगे, यानि कि अगर ये मुझसे अपरेल में काम करेगा, तो ये अपरेल की सालरी मुझसे कब ले सकता है? यह मुझसे ले सकता है 7 मई को यानि कि मई मन्थ में तो में मन्थ के अंदर मैं इसको 10,000 पे पे कर दूँगा ऐसे करके मैंने उसे हर महिनी की सैलरी पे करनी शुरू कर दी पहले में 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 पे किया फिर कब पे किया जून में फिर जुलाई में आउगस में, सेप्टेंबर में ऑक्टोबर में नवंबर में, दिसंबर में जैनवरी में, फेबरी में मार्च मैंने 7 मार्च को भी पे मेंट की है उसे बताए अब तक मैं उसे कितनी बार पे कर चुका हूँ अब तक मैं उसे पे कर चुका हूँ एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार, पाँच बार, छे बार, साथ बार, आट बार, नौ बार, दस बार, ग्यारा बार यानि कि मैं 10,000 into 11 times उसको payment कर चुका हूँ 11 महीने तो अब तक मैं उसे दे चुका हूँ कितना 1,10,000 लेकिन क्या उसने काम पूरे 11 महीने किया और 12 महीने किया सर पूरे 12 महीने किया तो बड़ा उसकी salary तो कितनी बनती थी 10,000 to 12 कितने बनती थी 1,20,000 रुपे बट मैंने दिया कितना उसे 1,10,000 रुपे अचा बाकी amount में उसे कब दोंगा सर आपसे payment करोगे 7 अप्रिल को बिल्कुल ठीक तो इसका मतलब जो आखरी का 10,000 रुपे है आच्चली ये बनना कितना चाहिए था 1,20,000 expense due कितना हुआ एक बीस expense due के बाद expense pay कितना हुआ 1,10,000 इस 1,10,000 की entry क्या हो गई expense account debit to cash 1,10,000 ये entry 11 बार की गई होगी 10,000 करके मैंने एक साथ लिख दिया आपके सामने और जो expense due हुआ but not paid रहे गया expense due हुआ but not paid रहे गया कितना not paid रहे गया 10,000 रुपे खर्चा तो हुआ था expense account debit तो होगा कितने से 10,000 से लेकिन अब एक word जोड़ जाएगा outstanding expense देख लीजे cash क्यों नहीं आया क्योंकि मैंने pay नहीं किया और outstanding expense क्यों आया क्योंकि मेरी liability बढ़ गई और liability का balance क्या होता है liability का balance होता है credit liability बढ़ गई है तो वो credit balance आ गया expense account debit 2 outstanding expense I guess आपको मेरा point समझाया होगा मैंने बिल्कुल basic से इतना detail में आपके सामने लिख दिया है कि आपको कोई दिक्कत ही ना आए तो जब भी कोई खर्चा होगा तो आपके mind में क्या चीज़ आनी चाहिए कि बई expense तो increase हो रहा है और उसकी वज़े से वो debit होगा दूसरी तरफ outstanding expense बन रहा है जो की liability है जो की increase होगी और increase की वज़े से वो क्या होगी credit ultimate entry क्या बनी expense account debit to outstanding expense expense account debit to outstanding expense हर एक पॉइंट को लेकर मैंने entry को discuss किया हुआ है so point is expense account debit to outstanding expenses का point निकल के आया अब एक थर्ड आपके सामने आ रहा है prepaid expense अब prepaid expense पर जाने से पहले मैं आपके इसी example को फिर से आपके सामने लेके आऊंगा noting तो बढ़ा आप कभी भी video क्लोस करके या stop करके note कर सकते हो पोस करके note कर सकते हो लेकिन main concern यह समझे कि आपका question किस तरह चल रहा है अचा अब मैं आपके सामने पॉइंट लेका आता हूं एक और चीज़ मैं पहले पूछू साथ अप्रिल के दिन क्या entry होगी अगर मैं साथ अप्रिल के दिन इसकी entry करना चाहूँ क्यों कि देखो 31 मार्च को मैंने store कर दी होगी यह 31 مार्च के दिन हुई है यह ंट्रिय हुई हह अगली बार साथ अप्रिल आगईगी उस दिन क्या होगा इस दिन क्या होरह है इस दिन क्या हो ओल्दु इस नहीं है डिया कोर्स का या मेरे इस का पॉइंट नहीं है नहीं किया रार हूँ आप से पूशन हो क्यों कि हर एंट्री तो जब outstanding expenses पे होंगे, तो dual aspect क्या होगा, आपकी liability कम होगी या बढ़ जाएगी, liability कम होगी, liability का balance क्या होता है, liability का balance क्या होता है, liability का balance होता है, credit, increase करते हैं तो credit करते हैं, और decrease करते हैं, तो debit करते हैं, तो entry क्या होगी? Outstanding expenses debit. चाब पैसा गया या? आया, पैसा गया, cash, decrease, तो cash credit हो जाएगा, तो outstanding expenses to cash. तो यह actual impact आएगा उस चीज़ का. अब मैं लेकर आता हूँ आपको prepaid के उपर. अब prepaid expenses की जब हम बात करते हैं, तो काफी बच्चे मुझे बोलते हैं, सर, entry होती है, prepaid expenses to expenses. कुछ बच्चे मुझे बोलते हैं, सर, prepaid expenses to cash करेंगे. तो इसका मतलब entry दो तरह की हमने सुनी है, करी है, पढ़ी है. लेकिन वो दोनों में से कौन से entry कब होनी है, वो सीखना है. इंट्री आपको आती है, मैं नो डाउट मैं बनानी कर रहा, लेकिन कब करनी है, कैसे करनी है, वो नहीं आता आपको सही से. मुझे वो ही सिखाना है. अगर वो आप सीख गए, तो आपको ये बात clear हो जाएगी, कि इंट्री का impact किस तरह से show होगा. इसी के लिए मैं आपको इसी example के लिए कुछ बाते बताऊंगा, ध्यान से बहुत सुनिएगा. इसमें ना आपकी पता है क्या है, अगर मैं आप से एक simple सी बात बोलता हूँ, आप जो course कर रहे हैं वो है chartered accountancy का, आप बनेंगे C, chartered accountant. लेकिन आपके कुछ दोस्त, जो graduation कर रहे हैं, या कोई accounting का course कर रहे हैं, जो accountant लग जाते हैं, शायद उनको वो knowledge नहीं मिल पाती है, जो आपके पास होती है. और उस knowledge की कमी की वज़े से, कई बार वो अपनी accounting करते हैं, जो कुछ गलतिया कर देते हैं. या कई बार ये गलतिया किसी से भी generally हो सकते हैं. मैं उसी गलती का impact आपको दिखाना चाहरा हूँ, कि उस गलती से क्या फरक पड़ेगा. मुझे एक बार बताएगा, क्या मैं अपने इस छोटु को 11 महीनी की payment दे चुका था, यानि कि एक लाग दस जार रुपे दे चुका था. 31 मार्च के दिन छोटु मेरे पास आता है. कहता है, सर, मुझे ना गाउं जाना है. आज 31 तारीक है, मैंने इस महीनीय काम अपना पूरा कर दिये. आप मुझे payment कम दो गए? मैंने का, साथ अपरेल को. कहता है, सर, गाउं जाना है, अर्जेंट है, आप मुझे दस जार रुपे आज ही दे दे देजिए. मुझे लगा, ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं है. अच्छा, आप बताओ, क्या वो मुझे एडवांस मांग रहा है? नहीं, वो मुझे एडवांस नहीं मांग रहा है. एडवांस तो वो होता, जो मुझे अपरेल की सैलरी मांग लेता. वो तो मुझे मार्श तक काम करने के ही पैसे मांग रहा है. जो कि एडवांस नहीं है. तो मैंने क्या कहा, ठीक है भई, ये लोग 10,000 रुपे, और उसी वक्त अकाउंटेंड ने एक एंट्री की, expenses, account, debit या salary, account, debit to cash. 10,000 रुपे. 10,000 रुपे अपनी जेब में रखने के बाद, छोटू बोलता है, सर, 2,000 रुपे और मिलेंगे. मैं आकर, क्या लगता है, वापिस करेगा या काम करेगा? काम करेगा, वापिस नहीं करेगा. कि सर, मैं आके काम कर दूँगा, अगली बार salary कम दे दे ना मुझे. अब मैं जानता जाए, भई भई काफी टाइंग से, तो मैंने ठीक होटू, ये ले, दोजार रुपे और रख ले. मैंने दोजार रुपे से दिये, अकाउंटेंट ने फिर देखा, और अकाउंटेंट ने इस बार का किया? उसने का, अमाउंट चेंज कर देता हूँ, इंट्री ये कर देता हूँ. क्या इंट्री की? Expenses account debit to cash, दोजार से और कर दी. अक्चुली में एंट्री होनी चेह थी, expense account debit to cash, दस हजार, जो मार्च मन्त का जा रहा था. और जो उसने दोजार एक्स्ट्रा एडवांज मांगा, उसकी एंट्री होनी चेह थी, prepaid expenses, debit to cash, कितने से? दो हजार से. बात समझ में आई आपको? तो ये prepaid expenses तो cash होती 2000 से, लेकिन ये तो किया नहीं, accountant ने ये थुड़ी किया, accountant ने तो ये कर दिया, और जब ये किया, तो मुझे इसको basically गलत किया, इस गलती को ठीक करने के लिए. अब आप ध्यान सुनना, अभी तक अगर मैं आपके example की बात करूँ, तो आपने 1,10,000 ये debit कर दिया, 12 ये कर दिया, total कितना debit कर दिया, 1,22,000, debit होना कितना चीह था, 1,20,000, तो कितना जार debit हुआ, 2,000, तो उस 2,000 को मैं क्या करूँगा, reverse, to expense, आपसे क्या बोला था, expense का balance क् है, debit, increase पे debit, decrease पे credit, decrease कर क्यों रहा हूँ, क्योंकि गलत कर दिया है, करना था, 1,20,000 से debit कर दिया, 1,22,000 से debit, तो 2,000, जो गलत debit कर दिया है, उस 2,000 को credit करके reverse कर रहा हूँ, और जो credit करके reverse कर रहा हूँ, 2000 से, उसके बाद उपर क्या लेका रहा हूँगा, prepaid expense, 2000 से समझ रहे आप मेरी बात तो entry दोनों ही सही है ये भी correct है ये भी correct है लेकिन जो ये वाली है ये adjustment entry है ये कौन सी entry है? ये adjustment entry है और ये कौन सी entry है? ये normal entry है जो सही तरह से होनी चाहिए थी अगर accountant गलती करेगा तो adjustment करनी पड़ेगी अगर accountant गलती करेगा ही नहीं तो normal entry से काम चलाएगा ना तो इसका मतलब सर उपर अगर हम जाएं तो prepared expenses को हम दो पार्ट में divide कर सकते हैं जिसमें हम बोलेंगे एक तो क्या? कि सर एक तो होती है normal entry और एक होती है कौन सी? adjustment entry normal entry में क्या entry करते हैं? normal entry करते हैं prepaid expenses debit to cash और adjustment entry में क्या entry करते हैं? प्री पेड expenses debit to expenses account देखिए आपके सामने हैं और मैंने example के थू कराया है ताकि ये बात आपके दिमाग में अच्छे से समझ में आ जाए आपको कि वही entry कब कौन सी कहां करनी हैं? ये चीज़े बहुत जरूरी हैं जाननी और समझनी कि भी आपके पास इस entry का basic क्या है? चेप्टर मेरा start हो चुक है ये सारी entry हैं जो गलतिया हैं जो रेक्टिविशन में आप सीखने वाले हो तो हम तो चेप्टर स्टार्ट कर चुके हैं Rectification of Error का चेप्टर चल रहा है और मैं आप तो आपको गलतियां करके भी दिखा रहा हूं मैंने अब तक आपके साथ चार पॉइंट कर लिए मेरा फिफ्फ पॉइंट आ रहा है आपके सामने अब है income का ना इंकम की बात करेंगे इंकम को लेके बेटा फिर से तीन पॉइंट है जिस तरह से expense को लेकर थे बिल्कुल वैसे ही तीन पॉइंट है एंकम अँड रह एंड रही है कि आपके साथ चार पॉइंट है इन्होरीी दोरी ए रर्षवेंग कर fed gक अंहोır आट-द। अर्षवेंग कुऱ् strengthen में आटatas आटन अब इन्होरी के च्बोराई ब कि म ह sąगने है 아니라 ध्यान सुनिएगा मैं इंकम को लेकर बहुत डेटेल में कुछ बाते करने वाला हूं अगले आने वाली 20-25 मिनट जो भी होंगे करेंगे और इंकम भी इंक्रीज हो रही है उसको करेंट करेंगे तो आक्चुली में क्या इंट्री हुई कैश काण डेबिन तूंन इनकम अब वह इनकम कुईレंट रिसीव हो सकता है कौई इंटर सी्व हो सकता है तो आप cash account debit to normal income लेकिन income earned but not received इसको actually मैं कुछ लोग बोलते हैं accrued income मैं बोलना चाहूंगा outstanding income और इसको हम बोलते है on earned income sir outstanding income का मतलब income earned but not received expense expense due but not paid accrued income क्या होता है accrued income अलग होती है आपने mostly income को लेकर हमेशा accrued income word ही उसकिया है और वहां पर यहीं सिखाया है income earned but not received लेकिन इसके बीच में एक चीज और है जो है accrual accrued income क्या है कैसे है example समझेंगे example समझ में आएगा तो पूरा तरह से concept clear हो जाएगा ध्यान से देखेगा मैं आपको पहले एक रेंट का example दूँगा जिससे आपके बिल्कुल सिंपल तरीके से आपको outstanding income समझ में आएगी जहां सुनना फिर से आपके सामने वही है एक अपरेल 2019 31 मार्श 2020 आपने अपनी एक प्रॉपर्टी बिजनस प्रॉपर्टी प्रॉपर्टी रेंट पर दी 10,000 रुपर्ट यह रेंट आपको month end पर मिल जाता है याने कि हर 30 अपरेल को मिल जाता है तो 30 अपरेल को आप एंट्री करते हो cash account debit to rent receipt 10,000 10,000 ऐसे करके आप एंट्री कर रहे हो अपरेल में कर रहे हो में में कर रहे हो जून में में कर रहे हो जुलाइ में कर रहे हो ऑगस्ट में कर रहे हो सेप्टेंबर में कर रहे हो अक्टोबर में कर रहे हो नवंबर कर रहे हो दिसंबर कर रहे हो जैन्वरी कर रहे हो फेबरी कर रहे हो अब तक कितनी बार कर चुके हो अब तक आप कर चुके हो दस हजार इंटू 11 एक लाग 10,000 और एंट्री कितनी बार की एंट्री हो चुकी होगी Cash account debit to rent एक लाग 10,000 से अच्छा अब चल रहा महिना कौन सा? March का March के 31 तारिक को भी एक एंट्री होनी थी Cash account debit to rent लेकिन पैसा आया साथ तारिक को क्या आप से एक सवाल है सिंपल सा क्या आपका इस पिरेड में आपकी प्रॉपर्टी लेट आउट थी? आपने किराय पर दी हुई थी? Yes क्या इस पिरेड में आपने रेंट कमाया है? Cancer is yes, rent on बट क्या receive हुआ? नहीं, receive नहीं हुआ तो आप क्या बोलेंगे? आप 31 मार्च को बोलेंगे कि भई मैंने rent earn तो किया बट not received है इसी चीज़ को मैं बोलता हूँ outstanding income और ये पैसा मिलना है तो आप के लिए बन जाएगा एक asset और asset का balance क्या होता है? debit तो आप बोलते हैं entry outstanding income debit to income अब income में rent लगाओ interest लगाओ वो आपकी मर्जी है जो भी question example देगा उसके पॉर्णे तो outstanding income का मतलब आपने कमाया बट आपको मिला नहीं तो यहाँ पर entry बनी outstanding income account debit to income account outstanding income account debit to income account तो सर फिर यह accrued क्या होता है? एक और point भी है accrued income यह कौन सा था आपका? outstanding income अब आ रहा है आपके पास accrued income अब accrued income को समझेंगे ध्यान से बहुत इसके लिए मुझे एक और एक्जांपल देना होगा आपको? accrued income का एक्जांपल कुछ इस तरह से? दियान सुनना? एक अप्रेल दो हजार उन्निस loan given आपने किसी को loan दिया एक लाख रुपए का जिसके ओपर 12% पर आनम का interest मिलेगा इंटरस कैसे मिलेगा? पहले मिलेगा 30 जून के दिन फिर मिलेगा 31 दिसंबर के दिन फिर बीच में आएगी 31 मार्च और फिर मिलेगा 30 जून के दिन ठीक है? यहाँ से दिखेगा सबसे पहला interest कब मिलेगा? यहाँ से यहाँ तक का इस interest के लिए working करी जाएगी एक लाग के उपर 12% थ्री मांस के लिए यह बना 3000 रुपे और पैसा आपको मिल भी गया क्या entry के लिए आपने? cash debit to interest 3000 अगला interest कब मिलेगा? अगला interest मिलेगा 31 दिसंबर के दन इसके लिए क्या entry हो जाएगी? एक लाग के उपर 12% पहले calculation कर लेते हैं एक लाग के उपर 12% थे महीने के लिए यह बन गया आपका 6000 रुपे और entry बन गई cash debit to interest कितने से? 6000 रुपे से तो यह cash debit to interest 6000 करके आप तक आप 9 महीने की income को बुक कर चुके हो बट अब आपके लिए मेरा एक सवाल है कि अगला interest आपको कम मिलेगा? क्या 31 मार्च को मिलेगा या 30 जून को मिलेगा? Interest मिलेगा 30 जून को कि interest की due date जो है वो 30 जून है यानि कि यहां से यहां लेकिन दिक्कत यह है कि इस पीच में एक date आ रही है जो कि year end है अब आप मुझे बहुत ध्यान से बताएंगे क्या इस period में आपने loan दिया हुआ है? The answer is yes क्या आपने इस period में interest कमाना है? Interest earn करना है? Yes लेकिन क्या इस date पर आपको interest मिल सकता है? The answer is no तो इसका मतलब आप इस period में interest क्या कर रहे हो? Earn कर रहे हो But not due है कमाया तो है, बट मिलेगा नहीं क्यों? क्योंकि इसकी due date नहीं आई Interest कब मिलने की बाताती है? जिस दिन वो due होता है तो जब तक वो due नहीं होता वो interest earn तो हो रहा है लेकिन मिलने का right नहीं है और इसी चीज़ को बोलते है Accrued interest Interest earn but not due अच्छा अगर वो due हो जाए और उसके बाद ना मिले तो फिर वो outstanding बन जाता है तो जो पिछला rent वाला example था उसमें आपका 31 मार्श के दिन rent due हो गया था मिलने के लिए उससे पहले कोई भी दिन बोलोगे ना तो मैं यह बोलूँगा कि Accrued rent है मिलना earn कर चुके हो कमा चुके हो लेकिन मिलेगा नहीं आपको तो आपके लिए Accrued interest अब बहुत ध्यान दिखेगा Accrued interest क्या बनेगा Accrued interest account debit to income Accrued interest account debit to income या to interest इस तरह से तो समझना यह है कि आपके लिए वो income जो आपने कमाई बट अभी मिल नहीं सकती वो Accrued interest के नाम से Accrued income के नाम से आईगी और जब actually मैं अब बहुत ध्यान सुनना जब 30 जून के दिन actually मैं आपको पैसा मिलेगा तो आप क्या करेंगे आप लिखेंगे cash account debit फिर आप क्या लिखेंगे to interest और to Accrued interest यह है 6000 तीन हजार बता बताओ गहें 3000 कौन से पिरिट का है यह 3000 है इस पिरिट का और यहां पर भी कितना आएगा 3000 यह 3000 कौन से वाला यह 3000 है यह वाली इंट्री का जो आपका एक लाग के ओपर बारा परस्टन तीन महिने के लिए है ये वाला है इस period का तो मिलेंगे तभी जब आपका actually interest date आएगी उससे पहले सिर्फ आप earn कर रहे हो अगर due हो गया है तो वो outstanding में convert हो जाएगा और अगर due नहीं हुआ है तो वो accrual के पार्ट में रहेगा तो इस entry के अंदर अब मैं क्या लिख सकता हूँ जो आपके सामने में ले के चल रहा था concept wise accrued income का मतलब income earned but not due जिसके लिए लिखा जाएगा accrued income debit to income हाई पार समझ तो बेसिकली outstanding कब यूज़ करना है और accrued कब यूज़ करना है इसके लिए आपको एक main point ध्यान रखना है कि जब भी आपकी due date 31 March के अलावा कोई और है यानि कि अगर year end date और interest rate अलग अलग है तो हमेशा accrual आएगा interest rate और year end date सेम हैं तो कभी भी accrual वाली बाते होंगी ही नहीं लेकिन अगर यह दोनों अलग अलग हैं तो हमेशा इनकी बाते होंगी कि यह accrual concept बन जाएगा मैं फिर से बोलता हूं अक्रूला concept कर बनता है जब interest date और year end date अलग अलग है अब आगे बढ़ते हैं हमारा income earn but not receive वाला पार पूरा हो गया अब income received in advance की बात करता हूं income received advance जिस तरह से prepaid expenses की बात थी बिल्कुल से उसी की बात यहां पर भी है इसमें भी दो तरह से entry होती है एक normal entry और एक आपकी adjustment entry अगर आपको कोई भी पैसा advance मिलता है जो कि आपकी income नहीं है future में income बनेगा तो उसको भी आप आप दो तरह से show कर सकते हैं एक तो normal entry की थरू normal entry क्या बोलेगी कि आप cash account को debit कीजिए to income received in advance और दूसरा जो आप बात करेंगे वो क्या होगी adjustment entry अगर आपने पहले income received in advance book ना करके income book करी होगी फिर से बोलता हूँ अगर आपने पहले income received in advance book ना करके गल्टी से income book की होगी तो आज उस income को reverse करना होगा और फिर यह entry बन जाएगी income debit to income received in advance देख लिएज़ा है तो आपके सामने expenses में भी prepaid में पॉइंट आया था और income में भी earn income में पॉइंट आया है इसी के basis पर आपके सामने में लिखा हुआ है कि normal entry कैसे होती है और adjustment entry कैसे होती है और हमने उसी के recording entries को draft किया है debit credit तो वो ही रहेंगे उसमें कोई change नहीं है उसमें कोई impact नहीं है अब आपको समझना क्या है कि recording में debit और credit कैसे आ रहा है यह cash debit हुआ क्योंकि सही तरह से record कर रहो पैसा आ रहा है लेकिन advance है और advance income हमारे लिए क्या होती है एक liability होती है और liability का balance क्या होता है credit इसलिए हमने two income received advance लिखा हुआ है और अगर मैं बात करूँ adjustment entry की तो adjustment entry income को कम करेगी यूँकि आपने पहले गलत income को record किया हुआ है तो income को debit कर दिया और two income received advance कर दिया I guess आपको मेरा point clear हो गया होगा मैंने अपने पास income वाले point को भी cover कर लिया है मेरे पास पांच point cover हो गया है मैं आप अपने पास six point को लेकर आपके साथ discuss करूँगा इसके इंदर अगर देखा जाए तो मैंने कम से कम नाना करते हुए 15 से 20 entries को cover कर लिया आप तक कुछ points कारा कौन सा amount है इरrecoverable amount है basically non-recoverable जो पैसा हमें नहीं मिल पाएगा मैंने अपने goods या services किसी को दी goods बेचे या services किसी को दी और वो person अगर मेरे पैसे ना दे तो वो amount मेरे लिए बन जाता है इरrecoverable amount that is bad debts और इस case में आकर इस situation में आकर मुझे उनके लिए कुछ जनरेटी पास करनी होती है अगर मेरा सारा पैसा डूप जाए फूजाबर मुझे किसी से 10,000 रुपे लेने और वो सारे डूप जाएं तो मैं उसे बोलता हूँ complete bad debts और अगर कुछ पैसा मिल सकता है तो तो मैं बोलता हूँ उसे partial bad debts तो complete bad debts, partial bad debts इस तरह के concept रहते हैं complete bad debts का मतलब आपको 10,000 रुपे लेने थे 10 के 10 दूप के तो अब आप dual aspect सोचिए अगर आपको किसी 10,000 रुपे लेने हैं और 10 के 10 अगर दूप जाते हैं तो इसमें आपका फायदा हुआ या नुक्सान हुआ इंकम हुई या expense हुआ, expense अगर हुआ तो expense का balance क्या होता है, debit और expense को debit करेंगे तो क्या लिखेंगे, bad debts account debit, पैसा लेना किस से था, debtor से debtor कम हो गए, debtor होते क्या है, asset, asset का balance, debit, increase पे debit, decrease पे credit, तो क्या लिखा चाहेगा, to debtor's account, बास समझ में आ रही है, तो bad debts, account debit to debtors, और यहाँ पर आपके पास है क्या, partial bad debts, partial bad debts, partial bad debts का मतलब जहाँ पे कुछ पैसा मिल गया, कुछ पैसा नहीं मिला, तो उसके बाद जो पैसा नहीं मिल पाया, जो कि आपका नुक्सान बन गया, expense बन गया, तो वो debit to, अब आप लिखेंगे यहाँ पर debtors, 10,000 से, यहाँ का पूरा का पूरा दर्जा डूबा था, और यहाँ पर जितना डूबा उतना ही लिखा जाएगा, अच्छा, इस चीज को लेकर कुछ कोशन कहता है, कि आपको 60 पैसा इना रुपी रिकावर होगा, यानि कि एक रुपे में 60 पैसा, एक रुपे में 100 पैसे होते हैं, आपको 60 पैसे मिलेंगे, यानि कि 60% मिलेगा, तो जब कोई 60 पैसा बोल रहा है, तो इसका मतलब अगर आपको एक रुपे लेना है, तो वो आपको 60 पैसा द आपको 600 देगा और अगर आपको 10,000 लेना है तो आपको 6,000 देगा तो जितना पैसा वर्ड लिखा होगा उतना ही पैसे को पैसा ना पढ़कर आप परसेंट पर सकते हैं क्योंकि एक रुपे में 100 पैसे होते हैं और परसेंटेज भी 100 के अकॉर्डिंग होती है तो वन का 60 इसका मतलब 60 परसेंट 60 पैसा उसके अकॉर्डिंग ही वर्किंग है इन दोनों चीजों को लेकर एक और अच्छा पॉइंट है कि जो भी आपने ये बै बैड़े hits रिकॉर्ड कब होते है जहररे लोगं अपनी बुक्स में बैड डैट्स एज़ली रिकॉर्ड नहीं करते कुकि उनको प्रूफ tą क्ना बड़ा मुश्किल होता है जब तक आप उन्हें प्रूफ नहीं कर सकते तब तक आप ऊपने बुक्स में बैड़ेट्स हुए हैं तो अब मैं आपके सामने एक सिंपल सा पॉइंट लेता हूँ बाद डेट्स के रिगार्डिंग अगर आपका बाद डेट्स का पैसा जहां सुनिए गब आपने एक पर्सिन X को 10,000 के गुट्स पेचे तो आपने एक एंट्री की होगी X debit to sales cash में नहीं है credit की transaction है तभी तो bad debts की बात आएंगी cash transaction में bad debts की बात रिक्यों आएंगी तो X to sales कितने से किया 10,000 से अगर X आपके पैसे दे देता है तो एंट्री होगी cash account debit to X लेकिन X आपको एक proof दिखाए जी मैं हो गया हूँ insolvent और मैं आपके पैसे नहीं दे सकता तो आप एक एंट्री करेंगे bad debts debit to X कितने से 10,000 से अब दो चीज़े हैं यह 31st March अगर X 31st March से पहले earlier मैं और बेटर तरीके से लिखूँ अगर X before 31st March पेमिंट कर दे तो मैं एंट्री करूँगा cash account debit to bad debts लेकिन अगर X 31st March के बाद पेमिंट करे तो फिर मैं लिखूँगा cash account debit to bad debts recover ऐसा क्यों? क्योंकि 31st March वो डेट है जिस दिन account close होते हैं अगर आपने 31st March से पहले ही X से पैसे ले लिए हैं तो इसका मतलब आपका bad debts का account close नहीं हुआ होगा तो आपको bad debts account खतम करने के लिए 10,000 रुपे रिसीव करने होंगे और 10,000 रिसीव करते ही bad debts account खतम होगा खतम होने का मतलब अब bad debts नाम की कोई चीज़ ही नहीं रही लेकिन अगर 31st March के बाद पैसा मिला तो bad debts expense बुक हो गया और next year में जब next year में पैसा आया तो next year में वो फिर आपके लिए bad debts का पैसा नहीं आया वो bad debts recover का पैसा आया generally हमेशा हमारे course में या हमारे accounts के subject में जब भी bad debts recover की बात होती है तो हम यहीं मानते हैं कि पैसा next year में recover हो रहा है तो मेरे concept के according अगर मैं entry बनाओ तो हमारे लिए entry बनती है bad debts recovered के लिए हम पैसा आया है तो क्या करेंगे cash account debit to bad debts recover 10,000 रुपए या जो भी amount आया 4,000 रुपए जो भी example होगा उसके according या आपके पास 10,000 या 4,000 के एंट्री record की जाएगी depend करेगा question के according अगर मैंने आपको practical life का point of view बता दिया साथ साथ कि अगर 31 March यानि कि account close होने से पहले पैसा आ जाए तो आप normal cash to bad debts भी लिख सकते हैं अचा अगर आपने bad debts record ही नहीं कि उससे पहले पैसा आ जाए ना लिजिए अगर यहाँ पैसा आ जाए तो फिर क्या entry होगी फिर तो entry होगी cash account debit to x तो यानि कि stages बन गए bad debts होने से पहले पैसा आया तो cash to x account close होने से पहले पैसा आया और आप bad debts record कर चुके थे तो cash to bad debts और अगर next year में पैसा आया जिसमें आप bad debts हो close कर चुके थे तो फिर entry होगी cash account debit to bad debts recover हमारा जो accounts का level cover करता है वो हमेशा ये वाला part cover करता है कि cash account debit to bad debts recover entry की जाए क्योंकि इसके अंदर हम हमेशा मुष्ट ये करते हैं कि bad debts की entry हम record कर चुके होते हैं और इसको account को close भी कर चुके होते हैं इसलिए हमेशा cash account debit to bad debts recover ही entry record की जाती है आई बात आपको समझ में तो ये कुछ basic points हैं अभी तक हमारे इस चीज़ के regarding कि हम अपनी books में accounting entries कैसे record करते हैं और उसका treatment किस तरह से show करते हैं so अब यहाँ पर हम बात करेंगे कुछ basic points के बारे में जैसे कि मैंने आपसे बोला कि मैं चैप्टर स्टार्ट करूँँगा rectification of errors का although मैं start कर चुका हूँ लेकिन मैं कुछ बाते आपको hint की तरह बता के जाना चाहूँगा आज कि हमारा जो chapter होगा पहला वो rectification of error का होगा और जो हमारी 11th class chapter था ही यह वाला उसके अंदर आपने कुछ errors के नाम सुने हूँ है error of omission, error of commission, error of principle, compensating errors, वो चार तो आपको पढ़नी ही पढ़नी है लेकिन उसके अलावा हम और level को आगे लेके जाएंगे और जो मैं आपके साथ ही discuss कर रहा हूँ यह actually में और कुछ नहीं यह आपके वो points थे जो आपको journal entry करते हैं तो आपको मिलेंगे, मैं एक पहले point को बोलू, error of omission को error of omission का मतलब क्या कि आपको यह transaction को record करना भूल गए अगर record करना भूल गए तो आपको उसे record करना होगा, तो जो हमने यह सीखा यह actually मैं record ही तो कर रहे हैं मैंने अभी तक आपके साथ इन दो classes के अंदर कुछ entries को record करना सिखाया है, आगे आने वाली हमारी आज तक के लिए इतना ही रखते हैं, आपने आगे आगे classes के अंदर हम आगे शुरू करेंगे so जल्दी ही मिलेंगे, thank you so much bye bye, thank you